हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फूड एंड फिटनेस मैं हूँ किरन आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे गले की हर समस्या दूर करने के बारे में क्या आप गला खराब होना गले में खराश गले में इंफेक्शन गला बैठ जाने से परशान है साथ एक गंटी है उसको प्रेस करें ताकि कोई भी इंपोर्टन वीडियो मिस ना हो एक इंपोर्टन बात अगर आप अपनी इंगलिश की वर्ड पावर को इंप्रूव करना चाते हैं तो हमारे इस चैनल को विजिट करना ना भूलें इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बोक्स में आपको मिल जाएगा तो फ्रेंट्स गला ख्राब होना या गले में ख्राश रहना एक आम समस्या है यह हम सब को कभी ना कभी हो जाती है इसको हम घर पर ही ठीक कर सकते हैं तो आईए जानते हैं कुछ सर्द घ्रेलू इलाज गुनगुने पानी में नमक डाल कर दिन में दो-तीन बार गरारे करें गरारे करने के तुरंत बार ठंडा पानी ना लें गरम चाय या गुनगुना पानी लें गले को अराम मिलेगा नमबर दो- कच्चा सुहागे के छोटे से टुकडे को मुँ में रख कर चूसने से गला दो से तीन गंटे में ठीक हो जाएगा नमबर तीन- गले में खराश या खांसी हो तो पीसी हुई अद्रक में शहत मिला कर राम मिलेगा नमबर चार- रात को सोते समय चार से पांच काली मिर्च और मिश्री मुँ में रख कर चूसने से बैठा गला खुल जाता है नमबर पांच जिन लोगों को हमेशा गले में खराश रहती है वे सुबह शाम दोनों वक्त चार- पांच मुनक्का चुबा-चुबा कर खा लें उपर से पानी ना पिएं दस दिन में फर्क नजराएगा नमबर छे चार-पांच काली मिर्च और चार-पांच पत्ते तुलसी के एक कप पानी में उबाल कर काड़ा बना लें इसे पीने से आपका गला साफ हो जाएगा नमबर साथ- गले में खराश हो तो इलाइची चुबाकर उपर से गुनगुना पानी पीना फाइदेमन होता है नमबर आठ गले में खराश, गले में इंफेक्शन, गला बैठ गया हो, पानी पीने में तकलीफ, लार निकलने में तकलीफ हो रही हो, अवाज भारी हो गई हो, तो एक गिलास गाएं के दूर में एक चमच गाएं का घी और एक चुथाई चमच हल्दी डाल कर कुछ देर उब लीफ हो, गले में खराश, गला खराब हो, तो गो मुतर का कुला करें, यह गले को तुरंथ ठीक कर देता है, नमबर दस, बोलते बोलते गला बैठ जाएं, तुरंथ थोड़ा सा गो मुतर पी लें, गला ठीक, नमबर ग्यारा, हल्दी को दूर में डाल कर पीने से गला ठीक होता है, नमबर बारा, अद्रक को तवे पर बून कर, थोड़ी हल्दी लगा कर चूसना शुरू कर दो, खांसी गले की खराश तुरंथ ठीक, फ्रेंट्स ये थे कुछ घ्रेलू उपचार, जिने फोलो करके आ आज की इंफोर्मेशन अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट करके बताना मत बूलना, और मेरी वीडियो को डेर सारा करना है लाइक और शेयर, और मेरे चैनल को करना है सबस्क्राइब, ओके बाई बाई